आप फ्लोर खोलिये और आज के आप सबको वैसे तो फेस्टिव ग्रीटिंग्स वीरू पाल्विया साथ शॉपिंग पर कब गया आप आप सबको फेस्टिव ग्रीटिंग्स अब आरे हो कि लालबाक्चा राजा देखने के लिए इस बार मुंबही निया रहे किया आप ट्राय कुरूंगा मैं दिमाट में है इस बार देखिया अचे जी इस बार दो साल के करोना के बाद इसका जो यह गनपति फेस्टिवल है डे चेर फुल रहेगा और सबका ज्यान घर पे भी सबका ज्यान सिर्फ उसी में कोई हमारे दुर्फ नहीं देखने को रहा है लालबाक्चा राजा वो विज्वल्स यह अन्वीलिंग कल यह दरशन हुए पहली बार लालबाक्चा राजा कि और यह सद्पिस साब सही कह रहे है दो साल से नहीं बैठ रहे थे अब थर्ड येर फाइनली कोविट के टाइम में नहीं बैठने के बाद आज से वो अन्वीलिंग कल हुई है और अब इस बार इस बार फेस्टिविटी इस तगडी है वो इंडिकेशन वीरू मिल गयते जब दहियांडी दहियांडी इस बार म मंडलों ने जित्ते एग्रेसिव रखे थे यह हमारे पैनल को भी कोशिश करके सीख लेना चाहिए तो साल का पूरा काम एकी दिन में हो जाएगा अब उसमें खैब सबसे उपर मैं जाओंगा मैं वेट ने उठा पाऊंगा ज्यादा लोगों का लेकिन चलिए टॉपकॉल की शुरुवात कर रहा हूं आज की बैतरीन स्टॉक पेक्स ओवरनाइट ट्रेड में जो एक्सपोर्ट्स आइंटिफाय करके लाएं उसके साथ ल गावासर ने ड्रेस चेंज कर ली है सुबह से अब तकि गावासर फेस्टिव मूड में आगया अब यह वीरु को देखके ऐसा हुआ गया कि यह ओडियो बंद हैं गावासर सॉरी माफी चाहता हूँ वेल आपको और हर्षदा को देखे हुआ अब दोने ही बहुत अच्छे लग रहे थे तो मैं मैं भी चेंज कर लू मैं तो वो इंडिपेंडेंस डेवाली रस्कोट में हर्षदा को देख कैसा हुआ है फिस्टिव मूड में आगया है गावासर और चलिए आज का पहला प्रिफॉर्ड ट्रेड आज का पहला प्रिफॉर्ड ट्रेड है लॉंग साइड और वो है मारूति उसका रीजन यह है क स्ट्रॉक्चर यह बढ़िया है और डेली चार्ट पर देखा जाए तो एक साइडवेस का अंसालिडेशन और कल इतनी मार्केट में गिरावाट हुई उसके बाद भी बावजूर मारूति में अपमों मिला स्ट्रॉक्चरली इसमें जो बार बना हुआ है अच्छा है स्ट्रॉक्चरली मुझे लगता है 9000 तक तैयारी कर रहा है और एक बार 9000 चला गया फिर तो स्ट्रॉक्चर और अच्छा हो जाएगा तो ध्यान देना चाहिए आज मारूति बाद कि खरदारी करने का मन ध्यान दीजे स्टॉक पे 9000 की ऑन दे वे अप कर रहा है शायद ये स्टॉक तैयारी अच्छा आइस टैंड करेक्टेड हमारी टीम जादातर सब लोग जाते हैं लाल बाक चला जब फिछले दो सालों से बैठे लेकिन वो सार्जिनिक दर्शन के हुआ था ठीक बात कविदा जी हाई गुड मॉनिंग कविदा जी वहाँ पे मूड मॉल कैसा इन दौर में पंडल लग रहे हैं आसपास क्या बहुत तबी जग बहुत उच्छा माँड बेसिकली अजय कभी सर ने का ओविड के मैद भी सारे पेस्टिविटी इसमें काफी जूश है इस लेक्ड़ी हंडी को बिलकुल सामने ही देखने को मिला था एं गणे शुपसव की बहुत इच्छी दूम है ताप सभी को गणे श कि मार्कित में भी आप देखे ते आप अर्वे अनल और भी एची यह की जो हमने अभी आभी आप देखा लेका बहुत अगा बहुत भी जाए देखा हमने और अपने प्रीगे स्टीग के ऊपर एक अच्छे बॉल्यूम के साथ आपने यहां पर चैंडल प्लोस होते वे दे तो भी एचेल बाइक और याद रखी का बीचल भॉपाल में भी है ठीक है और बीचल की भॉपाल के बाद ने बीचल की बाइक बाद आगे चलते हैं राजे सब्सक्राइब बार राजेश जी गुड़ूनिया आपकर कनुशन पर पताईए रहेगा बार्यूनिया यहां पर कि आज अगर आपको बाइसाइड का ट्रेड लेना तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि क्रॉंटन का लिए रहेगा इस इनिशल ट्रेड तो मेरे इसाब से बाइक होना चाहिए एक फुल बैक ले तरहेंगे पूर अप्टरून के बाद सेकंड सेशन जो है वो थोड़ा सा मुझे लगता है डिस ऐसे होगा तो इंट्राडे के लिए अगर आप ट्रेडिंग करना है तो क्रॉंटन देखिए 406 के आसपास के इसका प्लोज हो के उपर बाइब बनता है 395 का स्टॉप लॉस और इसका टागिट बनता है करीबन 420 चले के 425 तो यह जो ट्रेड होगा व कर अब देखें इतना इतना अब देखें स्टेवल रहा के पूचिए मत 424 25 का अब देखें टागिट है 395 का स्टॉप लॉस है माराच जी गुद मॉनिंग आपको भी सप्रेब के शुप कामना है बताइए आज का आपका कन्विशन ट्रेड और आपका कन्विशन कॉल क्या सब्सक्राइब कर देखें लेकिन के बाद कर देखा और पिछले 10 दिनों के वाल्यूम की वज़े से इसमें जादा आता है आप उमीद कर सकते हैं कि जो पिछले हाई 255 रुपे के हैं बहुत जल स्टॉप करने के कोशिच करेगा लेकिन अगर एक से दोजनों के टार्गेट करने होंगे तो 229 के टार्गेट इंडिया सीमेंट में आप सेट कर सकते हैं करें लिवस पर खरिदारी करिए 213 रुपे के नीचे स्टॉप लाउस लगाईए और 220 का कॉल आप्शन भी लिया जा सकता है दस रुपे के आसपास ट्रेड हो रहा है यहां पर 7 रुपे का भी सपोजिट जो तेजी आनी है उसको राइड किया जा सकता है पाल्वया साब हाई गुड मॉर्निंग पाल्वया साब आज का पहला टॉप कॉल कौन सा गुड मॉर्निंग आशी जी गुड मॉर्निंग विरेन जी और सभी को गड़े शुपसव की अगरी मदाया और परीशन वर्व की सभी को शुप कामना है तो पहला को जो रहेगा वो रहेगा वह रहेगा बारत इलेक्रोनिक्स यह स्टॉप में देखें तो कल के सेशन में भी इतने करेक्ट्व मार्केट में भी इस्टॉक एक स्टेबल पर्फॉर्मेंस दिखा रहा था और जिस तरीके से कंटिनिशन ओफ अप्ट्रेंड यहां देखने को मिल रहा है स्टॉक में कल करीब 4% के आसपास ओपन इंट्रेंस बीड होते वे दिखें तो हम यहां पे बीएल पे बाई करने की सला देंगे हमें लगता है यह स्टॉक में जिस तरीके से एक अप्ट्रेंड यहां पे कंटिनिव है यह स्टॉक आज भी अच्छा मूँव कंटिनिव करते में जिख सकता है स्टॉक में हम एक्सपेक कर रहे टार्गेट आना ची करीब 319 से लेके 323 तक के स्टॉक लोस रखेंगे हम करीब 304 रुपे का तो बीएल पे बाई करने की सला रही है आज कैसी बिलकुल ठीक बीएल भारत इलेक्ट्रोनिक्स कल भी बहुत बड़िया मूव्स इंजॉय करें और कल भी क्या ओफ लेट इसकी रिलेटिफ स्ट्रेंथ तो आपने देखी है यह आज का पालविया साब का प्रिफर्ड पिक लेवल्स आप लोग की स्क्रीन्स पे जो टॉप कॉल्स हैं आज के क्विकली रैप अप करते हैं तो तैयारी, 87-60 के लेवल्स पे स्टॉप लॉस नगाईएगा, कविता जी ने बी एचियल पर बाई कॉल दिया है, 56-50 के स्टॉप के साथ 62-50 और उपर फिर 64 तक के जोन्स तक शायद बी एचियल जाता हो नसरा है, बहुत अच्छा मोमिंटम वैसे द्यान रखें यह स्टॉक मानस ने इंडिया सिमेंट्स में अभी बातचीत करी और इंडिया सिमेंट्स में तेजी बुनाने के एक और तरीका भी मेंचिन कर दिया है, जो लेवल्स है वो आपकी स्क्रीज पर ने 229 टागिट 213 का स्टॉप और चाहे तो 220 का इंडिया सिमेंट का कॉल खरीदा जा सकता है और पालविया साब ने वो जो मोमेंटम में स्टॉप है भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड इसमें 304 के स्टॉप के साथ अब हो रही है शायद 323 तक की तैयारी रखिए स्टॉप को रडार पे खरदारी करने का अबमान, इस बीच गरांग सर जोड़ते हुए, एक मिन टॉप कॉल में गरांग सर का भी ले लेते हैं रेक्टर साब, गरांग सर जोजीत में आप लोग का प्रिफर्ट पिक ये टेक्निकल ट्रेड आज स्पेसिफिक हो गए, अरे वाह, आज ते एक तब फेस्टिव मूर में गरांग सर अच्छे लग रहा है आप अगो धन्यवाद आपका और आप सभी को शुप्रभात और गनेश उस्व की धेड़ सारी शुपकामना हैं, आप सभी को CNBC आवास के टीम, मंच पर उपस्तित सभी महनुभावों को और CNBC आवास के दर्शकों को हमारे तरफ से गनेश उस्व की बहुत सारी शुपकामना है आप के रूप में आशीश आटो शेतर काफी अच्छा कर रहा है और हमारी सोच समझ यह कहती है कि आटो एंसलेरी भी मेरे ख्याल से ज़ादा पीछे नहीं होना चाहिए इसका भी योगदान आना ज़रूरी है अगर आटो शेतर अच्छा करता है तो इसी शेतर से जुड़ दो पईया और तीन पईया वाहनों को पुर्जे उपलप्त कराती है नहीं नहीं टेक्नोलोजी को ले करके प्रोड़क्स लॉंच करती है और अच्छा खासा मार्केट शेर है ना तो सिर्भारत में ये कंपनी विदेशों में भी अपने जो प्रोड़क्स है वो मुहिया करा अच्छी लगती है और फिर से अच्छी आवास के दर्शकों को CNBC आवास की टीम और मंच पर उपस्तेच सभी मानुभाव को गनेश उच्छाव की बहुत सारी शुपकामना है बहुत बढ़िया और यार सुमेट सुमेट को दिखाईए स्क्रीन पे ये पूरे पैनल को देखके अंडर ड्रेस टाइप फीलिंग आ रही है मुझे भी बात में लगा अब वीरू तो फिर भी फेरली ड्रेस्ट है अब अट लीस उन्होंने गोल्डन पहना है बढ़िया राजे सर ने गोल्डन पहना है गोरांग सर बढ़िया ब्लू हम लोग थोड़ा तवी रह गया है मानस को देखिए ये कुछ गयले में डालने के लिए कैस आक्टर साब प्लीज देखना जबाँ कुछ चुन्नी, कुछ दुपट्टा, कुछ माला सोना गर पे है नहीं ठीक है, ये, आज़ा, कही सारे स्टॉक्स पे बात करनी है उस पे मैं आता हूँ, रिलाइंस इंडस्ट्रीज के लिए हच्दा भी आपको स्टूडियो में नदर आएंगी रिलाइंस इंडस्ट्रीज की कल वो अल इंपॉर्टन्ट 45th AGM डिटेल्ड कवरेज, ठ्रेट बेर डिसकशन आपने सीनदी से वास पे देखा लेगिन आप जान लीजे कि तमाम ब्रोकरिज्स उस AGM को सुनने के बाद क्या रिपोर्ट्स लेकर आई है तीन हजार के ऊपर के लगभग तीन कंपनियों ने चार कंपनियों ने टागिट्स दिये हैं तो स्टॉक आज डेफिनिटली ड्राइव करता हुआ दिखाए देगा कल लिए तो गोल्मन साक्स कह रहा है तीन हजार पैसट का टागिट तो ये चार कंपनिया जो कह रहे हैं तीन हजार एकसो दो सो तक के लवस देखने को मिलेंगे जेफ्रीज 2980 पर बाई के साइट बैठा हुआ है और सिटी भी बाई कॉल दे रहा है दो हजार आचसो दस के टागिट के लिए अब आप देखिए कंपनिया क्या कह रही है कंपनिया बुलिश है दो तीन फैक्टर्स पर एक तो 5G को लेकर जो इन्होंने तयारी कर ली है कि दिवाली तक चार महा नगरों में यानि कि अगले दो महीनों में 5G सर्विसे शुरू होती भी दिखाए देंगी पैन इंडिया फिर अगले साल दिसंबर 2023 तक ये सिवायर पूरे देश में फैल जाएंगी उसको लेकर ब्रोकरिजिस काफी खुशन जराई क्योंकि ये नया बिजनिस दरहसल एक ड्राइविंग फैक्टर रहेगा इनका जो कोर बिजनिस है O2C महाँ पर भी जो करीब करीब 75,000 करोड के कैपिक्स का एलान किया है उसको ब्रोकरिजिस दरहसल दे रही है थम्स अप उनको लगता है कि दरहसल ये एक पॉजिटिव रहेगा लेकिन एक और चीज जिस पर कल हम सबसे पहले वही चर्चा कर रहे थे सक्सेशन प्लाइम का जो रोड मैप है वो साफ हो चुका है जिस तरह से साफ कह दिया गया है कि न्यू एनरजी बिजनिस का जिमानंत मानी के हाथ में रीटेल का बिजनिस ईशा मानी के हाथ में और अफकॉस हम सब जानते हैं कि रिलाइंस जियो के सीयो के तोर पर वैसे भी हाकार समानी पदभार संभाल चुके हैं तो ये सक्सेशन प्लाइन को लेकर ब्रोक्रिजिस काफी संतुष्ट है और उन्होंने का है एक बहुत बड़ी विजिबिलिटी दिखाता है कि कंपनी आगे अपने बिजनिस को कैसे बढ़ाना चाहती है जियो मार्ट और खास्तोर से रीटेल को लेकर जो अनाउंस्मेंट्स आए एक तो FMCG बिजनिस में उतरना वहाँ पे कंपोटिशन अफकॉस इंटेंसिफाई होगा वो एक पॉजिटिव जरूर है लेकिन देखते हैं यहाँ पर क्या कंपनी की स्ट्राटिजी होती है लेकिन जियो मार्ट को लेकर जो टाय अप वाट्साप के साथ हुआ है वो दरसल कंपनी के लिए एक बड़ा ड्राइवर रहेगा इस FMCG बिजनिस को भी और एक अच्छा बेस देने के लिए क्योंकि उसका फाइदा वो टाते वो दिखाई देंगे यह दरसल ब्रोकरजिस कह रहे हैं तो बेसिकली यही है कि 5G, रीटेल और सक्सेशन प्लान साथ ही साथ O2C बिजनिस में भी जो नए इन्वेस्मेंट की बात सामने निकल कर आ रही है उसको लेकर ब्रोकरजिस बेहत बुलिश है आपका ये कहना कि 2027 तक रिलाइन्स की वैल्यू डबल करने का लक्ष है रिलाइन्स डबल अगर बिजनस ट्रैक्शन दिखाएगा तो स्टॉक कैसे परफॉर्म करेगा गोरांग सर कॉल के आप लोग का हाउस कॉल जियोजीत का तो जो भी घोशना है कल माननी है चेर्विन थाब ने जो बताई है और उसके पहले भी जो एजी एंस को लेकर के घोशना हुई है और जो विस्तार योजना कमपनी ने चाहे वो नया कारोबार हो या फिर इतियास्सिक तोर पर जो कारोबार इनके पास था वो हो या फिर नया नई सोच और नई विचारधारा जो उर्जा शेत्र में लेकर के यह आए हैं और जिस तरीके से ट्रांजिशन की बात करी हैं। मेरे ख्याल से यह न तो सिर्फ कंपनी का भविश्य सक्षम रुप से मजबूत करता हैं लेकिन कंपनी में काम करने वाले जो करमर्शारी हैं उनका और शेहर धारों का जो भरोसा है वो और भी मजबूत कर देता है। हमने कई बार हमारे चैनल CNBC आवास पर Reliance Industries के तिमाई नतीजे को ले करके, AGM को ले करके, नए कारोबार की गोशनाओं को ले करके टिपनिया करी हैं। और काफी लंबे समय से आशिष हमारी खरीदारी की राये हैं। और लक्ष के रूप में अगर आप हमें पूछे तो मौजदा लक्ष जो हमारा है, वो गरीबन 3000-3100 के आसपास का है। अगर नतीजे बहतर आएं और जो भी विस्तार योजनाओं की बात करी हैं, जर्मिनी इस तरफ पर वो लागू हो गया और उसका सकारात्मक्स आसार बैलेंशीट के आगड़ों पर पड़ा, तो ये लक्षांग हम उपर के तरफ लेके जाएंगे। ठीक, रिलाइंस इंडस्ट्रीज को रखेंगे रेडार पे, खेर, आज का मुवमेंट के बाद फिर टेकनिकल व्यू लेकर आऊँगा, लेकिन रिलाइंस पर क्यूंकि बहुत डिटेल में चर्चा होगी, खेर, देशी सबसे बड़ी कमनी और खबरों में थी, इसलिए बात चीत कर लिजेगा, यह ओगे रिलाइंस की बात, देखते हैं आज हेवीवेट किस तरह से फाइनली मूव करता है, उस एजिएम के आगे, बागी लेकिन सुमित, खबरे आ रही हैं, छोड़े चोड़े आ रही हैं, लेकिन हाँ, खबरे हैं, कुछ-कुछ फ्लोट सेल ही रहा डेसाटीनिब टैबलेट को मनजूरी मिली है, अगर मैं गलत हूँ तो प्रणसीेशनले माफ ली, तो इस दवा को मनजूरी मिली है, और यह जो दवा है, यह कैंसर ट्रीटमेंट के लिए अमेरिका में इस्तवाल होती है, और तो आप लूपिन पे नजर बनाकर रख सकते है इसके अलावा कुछ और स्टॉक्स में एक M&M जहां पे महिंदरा इलेक्ट्रिक मॉबिलिटी ने नया कारगो इलेक्ट्रिक थ्री वीलर जोर के नाम से लॉंच किया है, तीन लाग साड़ जार का एक शोरूम प्राइस है, तो M&M वैसे भी आटो सेल्स के नंबर से प्राइस भी देखेंगे, जा 46 क्रोड रुपे प्रिफरेंशल बेसिस पर जुटाने को मंजोरी मिल चुके बोर्ड के तो यह दोनों फंड रेजिंग है, एक साथ ही आप इनको ध्यान में रख सकते हैं, अच्छा किम्स जिसने एक स्पन्व मेडी रिसर्च लाइफ साइंस लिए, ओफस ड्रॉप करने को लेकर, और कंपनी ने एक वाट्स फूड डिलीवरी फैसिलिटी भी लाँच की है पैसेंजर्स के लिए, तो यह एक बढ़िया कंपनी के तरफ से अपडेट आता हो दिखाई पड़ रहा है, तो यह दोनों चीजों पर दो अपडेट जो कंप यूसेज के लिए रहेगा, उसलिए आप ध्यान रखेंगे, अच्छा दो और बड़े अपडेट आया है, एक बजाज फिंसर्व की तरफ से अपडेट दिया है उन्होंने कि कंपनी ने 14 सेप्टेंबर जो है, वो अपनी रिकॉर्ड तारीख तै की है, वन इस्टू और वन इस्टू वन बोनस को लेकर, नहीं एक शियर को पांच शियर में विभाजित करने को लेकर, और साथ साथ एक पर एक बोनस को लेकर, 14 सेप्टेंबर इसकी डेट है, यह बहुत समय से अवेट इट था, डीटेल इन्वेस्टर्स के बीचे हैं, तो इसको आप ध्यान लेकर नोट कह रहा है कि पॉसिबल करीब 10.2 करोर डॉलर के आसपस का एक आउटफलो आता हूँ दिखाइब पड़ सकता है, तो आप प्रामल इंटर्पाइजस तो भाईया आप प्रामल इंटर्पाइजस दियान सके हैं, वो अपना फार्मा बिजनस डीमर्ज कर रही है, पिरामल इंटर्पाइस के एक शेर पे आपको चार शेर पिरामल फार्मा के मिलने है आज एक्स डेट तो देखते हैं कहां पे स्टॉक एजिस्ट होता है इसकी रिकॉर्ड डेट पर सो के दिन की एक सब्टेंबर की डेट आर पर रखी एका डिक्सन टिक्नोलोजी इसको स्टॉक स्क्रीन पर खीचेगा सरकार ने कल क्लारिफिकेशन दे दिया ओफिशल क्लारिफिकेशन दे दिया है कि चाइना से जो मॉबाइल फोन्स आ रहे हैं उनको बैन करने की बीच में ऐसी खबरे थी ना बैन करने की कोई तैयारी ने डिक्सन कॉंट्राक्ट मैनफ्रैक्टरिंग फोन्स के लिए करती है तो इस स्टॉक को इन ग्रीन मानके चलिए खबर अच्छी स्टॉक के लिए आज से थारोगेर का स्टॉक खीचेगा कल फंस्पित इमर्जिंग इक्विटीज फंड ने बी एससी एनसी में कुल मिलाकर पौने छे से छे लाग शेर्स दोनों एक्चेंजिस पे कुल मिलाकर बेच दिये वैसी पिटा हुआ स्टॉक है ये लोज के आसपास फंड की सेलिंग और उपर से आती हुई औरियंट सिमेंट को कीचेगा इसमें फ्रैंक्टिल टेंपर्टिल म्यूचल फंड ने कल डेड़ लाक शेर्स बेचे हैं आज कई सारी इंपॉर्टन बोर्ड मीट्स हैं एक तो आप्स्रीम आइल कंपनी जड़ा पे O.N.G.C. आउल इंडिया क्योंकि क्रूड हम लोग अभी चर्चा कर रहे थे तीन डॉलर स्वेल करे गया कल और आज के बीच में इसमें H.O.E.C. को जोड़ दीचे आज बोर्ड मीट है फंड रेजिंग पर और शेर इस्वेंस के जरीए फंड रेज करना चाते है रुचिरा पेपर की बोर्ड मीट है आज बोनस शेर जारी करने पर टीडी पावर सिस्टम की बोर्ड मीट है आज स्टॉक स्प्लिट उस पे विचार करने के लिए MMTC और Orisa Mineral Development Corporation दो और स्टॉक इनके आज रिजल्स आने हैं जून कोटा के नंबर्स हैं इन दोनों कंपनीज अपने नंबर्स रिपोर्ट करते हुए नजर आएंगे और एक हाइडलबर्ग सिमेंट को ध्यान में रखिए का 9 रुपे का डिविडेंट एज़स्मेंट आज एक डेट है तो एज़स्मेंट के साथ वो स्टॉक आज ट्रेड करता हूँ वो होट स्टॉक्स के निकल क्या है जैंट देखें बिल्कु बिल्कु आशिश मैं आशिश आट स्टॉक्स स्कीन पर रख रहा हूँ प्लीस इनको नोट करके रखें का पोस्ट ओपनी अगर लॉंग ट्रेट लिन ओंगे तो इसमें फोकस करेंगे देखें एसकॉट्स को बोटा तो कल था ही था वो स्टॉक्स हमने प्री ओपन में सचिन जी के साथ डिसकस किया था स्ट्रॉंग स्टॉंग देखे गया हूज वाई बिल्डप लॉंग साइट पे 943 की लॉंग क्लोजिंग एक इस स्टॉक में बहुत ही सबस्टेंशल एडिशन था में क्यों एडिशन हुआ है बत कूड काफी फॉर्म है बच्टिल इस स्टॉक में काफी लॉंग क्रेट हुआ है और टाटा केमिकल और इन दोनों में से भी आपको सबसे प्रिफर्ड स्टॉक पिक करना हो तो मैं दो स्टॉक का यहां पर जिक्र करूंगा राजिश पालविय जी एक है जुबिलेंट्स और दूसरा है टाटा केम ग्यारा सो बत्तिस पे क्लोज दोनों ही स्टॉक का क्या सबसे क्रिडिकल फे इसने और उसके बाद पूरे दिन एक स्ट्रॉंग फुल पैक आप इस शीट में से क्या प्रिफर करेंगे क्या प्रिट करना स्पेशली टाटा केमिकल एंजू इन फूर्स में से तो बिरेंजी मुझे लगता है टाटा केमिकल यहां पर काफी प्रॉमिसिंग लग रहा जिस तरीके से स्टॉप में स्ट्रेंद बनी हुए हमें लगता है कि यह टाटा केमिकल यहां से अच्छा प्रूव करते हुए दिख सकता है 1180-1200 तक की अप्साइट के टार्के इसमे हमें लगता आगे आने वाले दिनों में बिल्कुल देखने को मिल सकते क्योंकि स्टॉप में ओवरॉल अगर सेट अप देखे तो एक स्ट्रेंद बनी हुए एक रेंज का ब्रेकाउट भी इसलिए सेटप पर होते हुए दिख रहा है तो टाटा केमिकल बाहिए करने के अगर आप देखें रहा है वो जो फ्लैक पेटन है ना इसने कायन रखी है और यकीन मनियेगा गैरा सो चालिस के उपर इसका फ्लैक का जो ब्रिक आउट है वो काफी आकरशक होगा वो टिपनी उस दिन आशिश भाहिए जी की भी थी मानस कोलगेट इस बार ये स्टॉक कुछ डिफरेंट कर रहा है और एक टिपिकल इनवर्ट हें शोल्डर और एक टिपिकल सवा साल की रेंच ब्रिक आउट के चांसेज अबाव 1620 और उस पे इसने कल क्लोज दे ही दिया आपका ठेक कोलगेट पे आज पॉस्टिफ ब्रेक आउट कर देखने को मिल जाएंगे करेंट लेवल से भी 17 रुपए का पूम देखने को मिलेगा तो खरीदारी करने की रहे राएंगी कोई टिप मिले तो आइधिन बेतर लेवल 1620 से लेकर 1610 की रहेंगे वहां खरीजारी करिए 15 पश्टर की स्टॉप लॉट से 1700 रुपए की टार्गेट के लिए और आइधिक यहां पर आप 1740 का कॉल आप्शन में ले सकते हैं 1640 का कॉल आप्शन ले सकते हैं जो कि 48 रुपीस का ट्रेंट हो रहा है वहां पर खरीजारी करिए 34 रुपए के स्टॉप लॉट से 80 रुपए के टार्गेट के लिए ओके कोल गेट हो गया टार्टा केमिकल हो गया और एक स्टॉक और जिसका जिक्र में कल डिस्कुशन में गौतम शाहज़े के साथ भी कर रहा था आप चार अक्टूबर 2021 के बाद की अपनी पूरी चैनल को बाइसेक्ट करने की तैयारी करता हुआ हैवल्स 1343 पर इस पर नज़र रखे चलिए जा राजेश सद्पुते जे आई थिंक हम हमेशा अमुमन जो होते हैं इसी प्रकार के चार्ट की खोज करते हैं चाहों जिसे आज तरागेमिकल की प्रिस्मेंट है आज गोल गेट की प्रिस्मेंट है और लुक एफ़ल्स सराफ आपका आउटलुक क्या है है विस पर इस आपसे जबरदस्क चार्ट है कि हमने देखा जब जब यह डिब देता है अपने 10 डेमें का सपोर्ट लेता है वर्स्ट फेस में आपके सब्सक्राइब पहला रजिस्टन्स है वो 1370 की ट्रेजिक्टरी में आता है वो अगर निकले तो फिर मुझे लगता है यह 1400 को अट फोल्ड करेगा तो डेफरेंट लेवल्स एक बाइस है का ट्रेड है स्टॉप लोज जैसे मैंने कहा 1330 का लगाई यह हो गया बहतरी एक हमने आट ट्रेड के तो होट स्टॉक्स ले लिए आज के स्पेसिरिक ट्रेड के ते लेकिनि सीरीज को लेकर कहां पैई कमाई के बढ़िया मौके है यह पैनल क्या मानता है उस पर फोकल आई यह कुछ है का स्टिंग बिंग सब्टेंबर सीरीज के सितारे दिखाई यह स विकली सेट पके हैं यह पिछले तीन चार शेक्र एक रीज में करते वे दिख रहा है उस तरीके से स्टॉक अपने रिज के हायर साइट पे यहां पे सस्टेंग करते हुए अब लगता है स्टॉक में सेटेंबर सीरीज में अच्छा ब्रेकाउट आते वें दिख सकता है और पिडिलाइट रखेंगे हम करीब 2665 के आसपास वो टार्गेट हूँए 2850-2870 तक तक के पिडिलाइट रखेंगे रडार पे सब्टेंबर सिरीज की पाल्विया साब की पिक खरदारी करने के मौके यहाँ पर पिडिलाइट में रह रहे हैं के स्ट्रेंद भी आई थी कुरू नरम पढ़ रहा था अभी तोड़ा था कुरू दुचाल में लेकिन पिडिलाइट इंट्रिस्टिंग सेट अप है पालिया साब कह रहे हैं इसको इस सीरीज के लिए हाथ से खरीदा जा सकता है इन लेवल्स प तो यहां पर कहीं लगता है इस तरह से आपको इस सीरीज में क्रॉंटन डटार पे रखना है चार सो का सपोर्ट धान में रखते हुए आप 385 का पोजिश्चनल स्टॉप लॉस रखें अगर्डिंट टू प्लास तो मेरे हिसाब से इस सीरीज में क्रॉंटन डेफिनली हमार जोना पर होना चाहिए सब्सक्राइब करीब पिछले 10 दिनों में काप्या इच्छा पाइंटर को मिला उन में से आइडियों जुन जुलाइं में हमने गिरावट देखी इस चालिस रुपए के आसपास बॉटम बनाए उसका वी शेफ रिकवरी में वापस पिसले आइस को टेस्ट करने की कोशिश सब्सक्राइब करने के लिए और यहां पर आप जो सब्सक्राइब करने के लिए माँ पर भी खरीदारी कर सकते हैं वाद दो रुपए 85 पैसे का ट्रेड हो रहा है में काद स्टॉप लॉट सकने की जुरूरत नहीं है दस रुपए की टार्गेट जरूर सक करिए आप इफसी वाकिए एक सॉलिड वी शेप रिकावरी बहुत अच्छा मूव आफलेट पिक अप हुआ है स्टॉक में सब्सक्राइब करने के मौके सारी ट्रेड राप अप कर दूँगा जब आपको टांगिट स्टॉप लॉट रिफ्रेश्च मिल जाएंगे गावा सर सब्सक्राइब करना चाहिए अपनों को इफ 27 वे लखना राते हैं तुम्हें रिलाइंस पूद्यान लेंगे आज़कर आप डिस्क्लोजर डिस्क्लेमर हमारे एंड पर देते नहीं है गवसर ने रिलाइंस की बात करें तो इस चैनल के स्वामें तो प्रवंदर रिलाइंस डश्वी के पास है 27 तक सप्टमबर सिरीज में तेजी का मन इस स्टॉक को रखिए गर एडर पे कविदा जी सप्टमबर के सितारा स्वी अशाशी जी सेप्टमबर के सितारा इस लाइक एफम सीजी में बहुत अच्छे मूव जाम लोग देख रहे हैं पेस ते फ्री मन्स अबरिश्टॉर्ट मुश्ज एा वाइस ए नाइटी पॉस्ए उर्फी स्टमपर्स ले लेंक पर लेकर वेज इस ए नियुमाल खुपरी तरी चुर्वर पास्परी तरी एड़ा के सिरी क्स्टमबर परीपकर ओध टो अडिज अच्छा अग्छे और पर आते पर दिखेंगे। टेखने बीच टॉक अपने ट्रेंड लाइन सपोर्ट एक लॉंटर ट्रेंड लाइन की आप देखें पॉसिटिव ट्रेंड लाइन के बाद एक अच्छा फॉल आप बाइंग हमें स्काउंटर पर आते रहे हैं। रिड़ाप रखिये स्टॉक को कविता जी का इस सीरीज का सितारा साड़े सत्रा सोता के टागेट्स। गरांग से पॉदिशनल ये आप लोग भी कुछ एक्विलेट नहीं कर रहे हैं। पर चोड़ देते हैं, हम तो तीजी का ही रुख अपनाते हैं। और इतियास गवा है, तारिख भी गवा है आशिष। और हमने जो टिपनी गरिये बजार को लेकर के भी वो भी आपके सामने रखी हुई है। तो हमारा मानना है कल एक बहतरीन रिकवरी हमने आते हुई देखी। और कल हमारी नजर पड़ी थी अपलो हॉस्पिटल पर 4,250 के आसपास जाकर के ये बंद हुआ है। करीबन एक परसेंट की रिकवरी हमने देखी थी। और जो आकड़े भी हमारे सामने हैं एफनो सेग्मेंट को लिए करके। उसको भी अगर मैं ध्यान में रखता हूं और कल जिस तरीके से वॉल्यूम भी हुए इस काउंटर के उपर। तो मुझे लग रहा है कि यहां से मतलब 4,250 से आगे के तरफ के दाएरे सब्टेंबर सीरीज में अपोलो हॉस्पिटल में आपको शायद 4,500, 4,600 तक आते हुए दिख सकते हैं और गुझाईश मेरे ख्याल से मुनाफ़े की जादा है यानि कि रिस्क रेबाट काफी फेवरेबल है अपोलो हॉस्पिटल पर तो हम अपोलो हॉस्पिटल को ध्यान में रखेंगे सब्टेंबर सीरीज के लिए ठीक अपोलो हॉस्पिटल एक फंडमेंटली बेतर रीच्स इन करेक्शन के बाद अट्रैक्टिव लगता हुआ इस सिरीज में ये स्टॉक कर सकता है आउट परफॉर्म तो बढ़िया क्रॉम्टिन कंजूमर, आईडी एफसी, रुलाइंट, स्पिडलाइट, कोल्गेट, अपोलो हॉस्पिटल्स रखें इन स्टॉक्स और डार पे अच्छा गुरांग सर एक और चीज़, कल का आईटी इंडेक्स दिखाईए गरेक्टिस साब कल वो पॉकिट ने राइट फॉम दे वर्ट को डिसपॉइंट करना शुरू करा, इवेंचुली साड़े तीन परसेंट के दबाफ के साथ आईटी इंडेक्स बंद हुआ, सारे मेजर आईटी स्टॉक्स तीन परसेंट से साड़े चार परसेंट का एक मीनिंग्फुल नॉक जेल रहे थे, और आईटी सेक्टर पर मेरे खाल से जिस तरीके से कल दबाव था, उसका और जो रुजान था नकारात्मक, वो असर था पूरा-पूरा जो अमेरिका में, जैक्सन होल में पावल साब ने टिपनी करी, उसके पश्चात, डाउ जोंस, सेंटी और नाजडाइक में जिस तरीके से गिरावट आई, कास करके नाजडाइक में जिस तरीके से गिरावट आई, उसका पुरा-पूरा असर था, मुझे नहीं लग रहा है कि हमारे यहां पर लेकर के कोई ऐसी नकारात्मक परिस्तिती और जैसे मैंने पहले भी टिपनिया करी थी आशीश, आज में जो हुआ और नाजडाइक और डाउजोस में जो हुआ उसका था, मुझे नहीं लग रहा है कि जादा घबराने वाली बात है यहां पर पर रिसेंट प्रेशर कल के दबाब के पीचे एक और रीजन है वही ऐसा थोड़ना है कि अलग से पिटते चले जा रहा है कि यतिन स्क्रीन पर नदर आ रहा है यतिन के पास जाओंगा वो रीजन जो आईटी इतना हलका हुआ कल के डिटिंग सेशन में वो भी आपके सामने में प्रेजेंट करेंगे लेकिन इस समय मुनाफिक त्यारी को समेट रहा हूं हम शुरुआत करेंगे पहला सौदा की और शुरुआत करेंगे इस वक्त की टॉप हेडलाइन के साथ स्वागत है आप सभी का पहला सौदा में मुनाफिक तैयारी में आपने इंडेक्स के लिए अप्रोच वाल स्ट्रीट के संकेत आज क्या संकेत महत्त पूर रहेंगे स्टॉक्स तु वाच रिलाइन्स के एजियम के बाद अगरा बखें आउस व्यूज सिदंबर के सितारे और होट स्टॉक्स सब कुछ देखा आपकी स्कीन पर रेस्ट ऑफ एश्या में अगरा देखें एक हैंग से श्रंगाई यह बैक फूट में डिसाइसिवले बैक फूट में अगरा पर रेस्ट ऑफ एश्या को देखें स्ट्रॉंग है डाव फूचर्स आज ना के बराबर कि आफिकलिजी के रेस्ट्रेक्टिव डॉसस के साथ ट्वेट कर रहे हैं और सेवंटीन फूर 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 सत्रा चाहसुचोवाले स्टरसट अंकूप खुलने के संकेत आपको मिलते हुए क्या स्ट्रॉंग है क्या स्टेबल है आईए पहले उसको देखते हैं आया सी स्टीसी आरबीयल मिटकेब बैंकिंग में वोल्टास गेल डाटा स्टील अदानी पोट्स करीब-करीब साड़े आठ रुपए उपर एक परसंट की थेज़ी के साथ खुलने के तियारी करता हुए बजाज फिंसर इसमें अच्छा मालेज एक परसंट का मेट्रॉपॉलिस क कोचिक, महिंदरे बैंक, श्री सीमिंट, ग्रैसिब ये कुछ ऐसे स्टॉक्स जो किये हैं थोड़ा सा बैकफुर्ट पर टेट कर दे हैं निफ्टी स्टेल अगर आब देखें जो मार्क्स हैं उसके मताबिक सा तरह 301 अभी वास्तविक तासे थोड़ा सा दूर है लेकिन रुपया दिक्कत भरे दिन था हमने वो रिकार्ड लोज रुपय देखे थे आते हुए और आज भी 79.91 के आसपास इस समय कामकाज होता हुआ तो यह है रुपय की आज सुबे की चाल तो चार पैसे के आसपास की मजबूती के साथ खुला और इस समय 79.92 प्रिकेरिसली 80 के आसपास की जोन्स पर इस समय कामकाज काउंटीज की ओपनिंग कचा तेल फ्लैटिश एक चथाई फीजदी का दबाफ चांदी तीन चथाई फीजदी की कमजोरी के साथ चुरुआत करता हुआ और सोना आपकी स्क्रीन्स पर करीब करीब 90 रुपय के आसपास का दबाफ 51 159 के लेवल्स पर क्विकली आज के टॉप टेन बता देता हूं और इसी टॉप टेन के साथ यतिन से भी जान लेंगे वह इंट्रिस्टिंग खबर तो वह स्टॉक्स भी रडार पर आजाएंगे रियांस इंडस्ट्रीज कल की उस एजियम के बाद ब्रोकरीजिस के जो थम्स अप आ रहे हैं देखते हैं स्टॉक आज दिन के दुरान कैसा रियाक्ट करता है ये स्टॉक रखेंगे रडार पर एक्टर साब आके क्विकली मूव करिए रियांस के बाद जो दूसरा इंपॉर्टन स्टॉक है वो आपकी स्क्रीन पर आएगा वो है बजाज फिंसर्ब सुमित मेंशन करके बही वो स्टॉक स्प्लेट और बोनस इशुएंस के रिकॉर्ड डेट है जो सब की लिए अवेट कर रहे थे वो 14 सप्टेंबर की है MSCI में जो बदलाव अच्छा परामल इंटर्प्राइज आज तो एक्सडेट है वो स्पिन ओफ की वो जो डीमर्जर हो रहा है फार्मस्यूटिकल बिजनस का प्लस यतिन ने कुछ दिन पहले आपको बताया भी था MSCI की रिबैलेंस इंग में क्योंकि इस डीमर्जर के चलते इस सिफ आउटफ्लो होने की तियारी हो रही है तो पी एल वैसे ही रखेगा आज आप रेडार पे अगला स्टॉक प्लीज मूव करिएगा चौथा दिखाईए क्विकली रेडार पे रहेगा भाई ONGC Oil India ये कच्छे तेल में जो ओवर नाइट ट्रेज में बढ़िया उच करा USFDA से एक दवा को नौड मिला है दवा का नाम मैं भी नहीं लेता चोड़ देता हूं उस दवा को रखेंगे रहे यूपिंज के लिए अच्छी ख़बर कहते हैं दवा का साइज अच्छा है M&M ने कल एक नई एलेक्ट्रिक 3-wheeler जोर नाम से लांच करी है खैर ये सारे आटो स्टॉक्स तो हम जब परसो लॉट के आएंगे तरस्डे को आटो बेगरी के आखड़ों की तयारी हो जेगी उससे पहले की पुजिशनिंग आज सेशन में आपको होती हुई नजर आएगी Zomato ने वो Eternal को लेकर जो Confusion हो गया था हला कि उन्होंने कभी नहीं कहा था कि अपना branding rebrand करने Zomato का नाम उन्होंने तब भी कहा था Eternal एक Internal Communications के लिए Internal Reject के लिए नाम रखा गया है Zomato जो ब्रैंड है जस्कतास outside community के लिए वैसे ही रहने वाला है KIMS यानिकी Krishna Institute of Medical Sciences नागपूर में एक नया हॉस्पिटल खरीदा क्या 51% स्टेक लिया है 300 प्लस बेट का यह हॉस्पिटल जिसके लिए 80 करोड़ों पे खल्श करेंगे और टीटागार वैगेंज में अपडेट है कि HDFC ने बही कुछ चंक बेचा है दो सबादो परसेंट यह स्टॉक वैसे भी ऑफलेट रह सा अंडर परफॉर्म करता हुआ आगे बढ़ूं से पहले क्विकली यह तिन एक और इंटर्सिंग डेवलोप्मेंट वो जो हम लोग आईटी की चाचा कर रहे थे कि कल का सेल आउफ उसके पीछे और भी कुछ रीजन है क्या तो आशीश MSCI की रीबैलेंसिंग आज होगी आखिर के आधे गंटे में और इसका रीजन यह है कि कल गणे शुत्सव के वज़े से बाजार बंद है तो जो 31 औगस्ट को रीबैलेंसिंग होती है या महीने के आखरी दिन पर रीबैलेंसिंग होती है कौटरली वो आज होने वाली है यहां अधानी ग्रूप obviously focus पे रहेगा क्योंकि सारे के सारे अधानी ग्रूप के stocks जो front line है वहाँ buy flows आपको दिखेंगे हाला कि सबसे ज़्यादा sell flows आपको आते हुए दिखाई देंगे IT stocks में कौन से कौन से हैं वो IT stocks यहां sell flows होंगे TCS लगबख 57 million dollars के आपको यहां बिक्वाली का आता हुए दिखेगा Infosys, Mindtree जैसे stocks में भी आपको 30-40 million dollars की sell flow आती हुए नजर आएगी obviously Reliance Industries, ICICI Bank और HDFC Limited में भी आपको 10-20 million dollars की sell flows आती हुए दिखाई देंगी जो कोई बड़ी sell flows नहीं है 100-500 क्रोड के आसपास की है लेकिन सबसे ज़ादा जो sell flows है वो TCS और Mindtree में आपको आते हुए दिखाई देंगे जो कि लगबख 300-400 क्रोड रुपे की बिक्वाली है Buying side पे ध्यान दीजेगा Mother Sun Sumi पे यहां लगबख 80-90 क्रोड रुपे की buying आपको आती हुए दिखाई देगी और अधानी transmission यहां भी लगबख आपको 80-90 क्रोड रुपे का buy flow आता हुए दिखाई देगा तो focus पे रहेगा Mother Sun Sumi अधानी transmission अधानी enterprises जहां सबसे ज़्यादा MSCI के buy flows है Self-flow side जैसे कि मैंने पहले बताया TCS और Mindtree यह दोनों में सबसे ज़्यादा Self-flows आज MSCI के वज़े से आखिर के आदे गंटे में आपको होते वह दिखाई देंगे अच्छली तो कर आप देखे हैं इस Rebalancing के Impact आपकी स्कीन प्रेटीन सुनठाते है यह दिन बहुत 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 शुक्रिया जिन स्टॉक्स पर नज़र रहेगी पूरे के पूरे दिन और अब एक काम करते हैं आपको दिखाते हैं आशीश और सुमित की टीम आज सुबह सी को स्ट्राइक करना है ऐसे में आपका प्रिफर्ड लॉंग या रहेगा या फिर शॉर्ट रहेगा जोड़ी उसमें आपका एक ट्रेट की टीम से शुरुआत करो तो मुझे लगता है यहां पेक में शॉर्ट से ले करूंगा और वह एशन पेंट कूड राइजिंग है लेक है वह है 3370 तो जो भी उच्छाल मिलता है 3370 के आसपास वह एक सेलिंग अपोर्चुनिटी होगी है तो सेल करें टीम से और मुझे लगता है अगर कल हमने देखा तो जो अच्छा था उसमें से क्यों पतांजली फूल्स यह जो सेक्टर में कलम ने चल देखी तो पतांजली फूल्स का पैटन बैतरीन है कल एक रेंच का ब्रिकाउट मिला 1150 के ऊपर 1170 का क्लोस था आज का टागेट होगा कि अबड़ा से लेकर 1220 तो पतांजली फूल्ड रहेगा स्टॉप लॉस क्या होगा स्टॉप लॉस होगा 1150 अभी देखे बारा तो फिर थोड़ा सा मैं इसको लिवर्स को एड़िस करता हूं 1170 का स्टॉप लॉस रखिए इन स्टॉक्स को अपने रेडार पे अच्छा आज के टॉप कॉल्स राप करता हूं उसके बाद जो प्री ओपन सेटल हो रहा है उसके बात चीत करते हैं आज के टॉप कॉल्स में सारे के सारे बाई कॉल्स एक्सपर्ट की तरफ से आए थे विए साब की तरफ से बी एल और कविदा की तरफ से आपकी स्क्रीन पे बी एच एल सारे ट्रेट की प्लीज स्टॉप लॉसेज टागेट नोट डाउन करियेगा और कुछ फंडमेंटली स्ट्रॉंग काउंटर एक्कुमिलेट करने का मन तो गवरांग सर की पिक आपकी स्ट्रीन पे इंडियोरेंस टेक्नोलोजीज वो ट्वैंस ली कमती भी लगाया जा सकता है ताव जो प्री ओपन सेटल हुआ है भाई हम आधे परसेंट से जादा अल्मोस्ट दो थी हाई फीजदी के उचाल के साथ पॉइंट की मजबूती 17.400 के उपर की ट्रेजिक्टरी पर शायद शुरुवात करेंगे निफ्टी बैंक में दो थी हाई फीजदी का उचाल देखने को मिलेगा निफ्टी बैंक 240 अंग उपर 38, 500 के उपर के टिक्स आपको आपकी स्क्रीन्स पर नज़र आएंगे और जितनी कल डिटूरियेटिंग ब्रेथ थी आज उतनी उल्टी ब्रेथ है कल सुबह करती थी वन इस्टू 11 वन इस्टू 12 डिकलाइन्स के फेवर आज 11 इस्टू 12 इस्टू 1 एडवांसिस के फेवर तो वह या डिवाइन फोर्स की मदद देखिये मंगलवार हो गणेश चतिर्तियों सब कुछ सेट है एक दम स्क्रीन बैटर दिख रही है विरू शुरुआत अच्छी होगी और एक स्ट्राइकिंग पॉइंट के ऊपर हो रही आशिश आज सुबह हमारे दो पिविट लेवल्स थे निफ्टी के लिए सत्रा चार्सो बारा ट्विंटी एक्स पॉनिशल मेंगे वेज आशिश और अरतिस पांच सुदस ऑन बैंक निफ्ट अरतिस पांच सो पे ही आपको यादोगा सुबह आशिश जब हम डिसकस कर रहे थे के कल के सेशन में निफ्टी बैंक ने जिस जिस कॉलाइटर ने सबसे स्ट्रॉंग ग्रिप लिया था वो यही था अरतिस पांच सो का कॉलाइटर सतरह लाग का उस्टेन निवाई था तो इन दोनों जोन्स के ऊपर अगर ओपनिंग होती है और ये टिक रही है तो चांसे है कि निफ्टी स्ट्राइक करे हायर पिविट पॉइंट्स ऑन दे हायर साइट कौन कौन से है वो प्लीज लिखाईएगा 17467 523 अटेंप कर सकता है सुबह की बार्निक सारे जी में इक बात कवरिंग का स्विंग जनरेट कर सकता है बट अबाव 412 इफ सस्टेंस 467 523 पॉसिबल रेस्टेंस वन के फस्ट ट्रांच के नीचे आप तो अप्लस रख सकते हैं अगर टिक जाए और बैंक निफ्टी में 38510 के ऊपर 710 और 38940 पॉसिबल है आशिश जी हम तो यह होगे निफ्टी पे अप्रोच अब शुबहम अगरवाल हमासा जूर चुक है शुबहम गुड मॉनिंग काईकर में स्वागत है आपका शुबहम आपकी आज की रिए अप्रोच और आपका कन्विक्शन कॉल गुड मॉनिंग विरेंद्र जी गुड मॉनिंग आशिश जी आज का जो ट्रेड है पहले तो अगर हम ओवराल बजार की बात करें मुझे लगता है कि बजार एक टेंपररी पुलबैक मोड में है और हो सकता है कि यह पुलबैक थोड़ा दिन ओल चले और इसमें इसलिए हम में जो स्टॉक खरीदना है वो काफी साफ़दानी के साथ मुझे लगता है डिफेंसिब बैट पे डिफेंसिव पे हमें बैट लेना चाहिए तो ITC जो काफी समय से कंसॉलडेट कर रहा है मुझे लगता है कि यहां पे हमें थोड़ा सा मूव आतवा दिख सकता है तो ITC का 320 के स्ट्राइक का अगर हम कॉल ऑप्शन देखें लगबग साड़े चार के आसपस कल क्लोज हुआ था इस पे खलदारी किरा है साड़े साथ रुपए का लग्ष होगा और तीन रुपए पे एक स्टॉप लास मेंटेन करें तो आज ITC पे खलदारी किरा है FMCG बास्केट काफि स्ट्राइबल और देखिए जूबर से जाए वो बतंजली हो जाए वो कॉल गेट हो चाहे वो अगर आप देखिए टारा कंजूमर हो उसके बाद ITC बी इस लेस्ट में प्रिफर्ड बाइंड लेस्ट में एपियर होता हुआ 412 के उपा सिस्टेंड होने के चांसेज अगर हैं तो उस स्टेंथ को स्पॉंसर कौन कर रहा है अगर देखते हैं शुबं एल एंटी पे आपका देख 1893 मैं पिछले तीन चाह सेशन से मोनिटर कर रहा हूँ इसे स्टॉक को 1890 1920 का क्लस्टर पार नहीं कर पा रहा है सिमंस ने वो कर लिया, ABB ने वो कर लिया बट एल एंटी में वो आई थिंक बार बार बेकफूट पे आने के गराबे के टंडेंसी डिवलाप हो रही है आपका एल एल एंटी पर आउटलूक है शुबं विजिंद्र जी, एल एंटी भी इन फाक्ट मेरे जो थोड़े वाच लिस्ट है पोजिशनल ट्रेड्स के लिए उसमें एल एंटी भी सामिल है मुझे लगता है कि एवन दो एल एंटी पेछले साथा ट्रेडिंग सर्षिन से ज़्यादा अक्टिविटी नहीं दिखा पाया है लेकिन यह जो कंसॉलिडेशन है यह भी मैचूर नहीं हुआ है लेकिन यह कंसॉलिडेशन में मुझे लगता है कि ग्राजुली हमें खलदारी करना चाहिए तो अगर थोड़ा और पुलबैक होता है अठारा सो साट के आसपास अगर यह स्टॉक मिलता है तब मुझे रखता है इसमें पुलबैक होता है अच्छा ट्रेड बनेगा और इवेंचुली हो सकता है कि हम 2000 तक के भी लगशाते वे देखे एक से देड़ मेंने में तो इमीडेट शॉट ट्रेड नहीं है लेकिन पुलबैक पे खलदारी कराया है लेंटी पे हम खायदारी पर देखें पुलबैक में एरेंटी स्ट्रेड दिखाएगा इंटीन ट्विंटी कर जोन पर नदर रखेगा मानस अदानी पोट्स एट फॉट्टी फोर इस दौर के हाइस क्लस्टर पे जरा प्लीस अदानी पोट्स का चार्ट लिगा येगा अदानी पोट्स अदानी पोट्स ये किस पॉइंट पे खुल रहा है एट फॉट्टी फोर येस पिछले चार सेशन की केंडल्स को बाइसेक्ट करके खुलता वार मानस क्या चांस रखता है ये क्या एट एटी एट नाइंटी के अंदा हाय साइड अगर इस जोन पर टिक ज है एट नाइंट पॉट्टी टू के ओपर खरीदारी करिये एट नाइट थर्टी पोर के स्टॉपनाऊ से और पर टार्गेट बड़े सट करिये आट सुन अप्य रुपे के एट नाइंटी कर अब रिखें स्विंग पॉसिबल है से स्टॉक में नजर रखेगा वोल टास भ बात नहीं करते हैं रिलाइस टॉन्टी सिक्स पॉर्टीन और एक्सेस बैंक लिए गा एक्सेस बैंक आपकी स्कीन पर जिस ट्रेजेक्ट्री में कुल रहा है अधरकी का अच्छी ट्रेट्री है और 733 और अपने इस दौर के बेस के आसपास ही खुल रहा है और तेस अगस् को और सुहाना बनाना है बस यही एक बात है जो कहना चाहता हूँ अच्छी उपनिंग दीजेगा अच्छी ब्लेसिंग्स है उपर से भई हम थोड़े से फ्यूचर्ज भी जानर के यूएस के थोड़े से स्टेबलाइज होते हुए दो दिनों के प्रिशर के बाद इन ग्र लोस थे 17,164,165 के वो 165 वाला अब 440 के आस-पास कामकाज कर रहा है तो कल के लोस चे तो बहुत मीनिंग्फुल रिकवरी भारती बजार और दोनों इंपोर्टन पिलर्स निफ्टी बैंक, निफ्टी आईटी, तीन चुथाई, तीन चुथाई, तीन चुथाई फीज से जादा का उचाल, तो आईटी में पहले साइंस और स्टिबिलिटी कलके अच्छे कासे प्रेशर के बाद, धाई सॉंगों की मजबूती के साथ वो इंडेक्स ट्रेट करता हुआ, और दोनों इंडेक्स आप और ट्रेक्शन बढ़ा रहे हैं, अब एक परसेंट की तरफ तो और पिक्चर के लिए जाएंगे सारे सेक्टरल पॉकेट्स, साब सेक्टरल पॉकेट्स बड़िया मूब दिखा रहे हैं, सारे इंपोर्टन, तीन चौथाई से लेकर वो देड़ परसेंट तक का मेटल्स में उचाल, सारे सेक्टरल पॉकेट्स पॉजिटिविटी करते हुए, आईटी और बैंक जहां खुलेते वहां से और ट्रैक्शन पिक अप हुआ है, निफ्टी में कहां वो आधा परसेंट के आसपास का उचाल, कहां मब 0.85% मजबूती के साथ ट्रेड करते हुए, नजर आएंगे, ब्रॉडर मार्केट्स क्विकली, मिट कैप्स में भी के साथ मजबूती के साथ ट्रेड करना है, कल सुबह की एकदम पलट तस्वीर आपको आज सुबह नजर आएगी, 450 की ट्रेडिक्ट्री, बढ़िया निफ्टी का मूव आता हुआ, लाइए 50 स्टॉक्स विकली देखा जाए, कल जब खुले थे तो 4-5 स्टॉक लाल हरे में और सब लाल था, एकलौता भारती कमजोरी के साथ, ये आधा परसेंट तो कमजोर कहूंगा, कमजोरी के साथ भारती शुरुवात कर रहा है, एल्स 49 स्टॉक्स इन दे ग्रीन, बजाज फिंसर्फ, अब एक्युमिलेशन शुरू हो रहा है बही, जिसको स्प्लिट अप बोन को सब अच्छा करते हुए, जेज़रू स्टील जोड़ दीजे, अच्छा ओटो नदर आ रहे है, मुझे अच्छा ट्रैक्शन दिखाते हुए, टाटा मोटर्स अच्छे गेंस दिखा रहा है, ग्लोबल क्यू सुधर रहे है, तो इसलिए मूट सुधर रहा है, आईशर अच्छी मजबूती में, सेलेक्टिवली ऑटो स्टॉक्स इन ग्रीन अच्छा ट्रेड कर रहे है, आईटी अब तक परसेंटेज में उपर नदर नहीं आया, हाँ, यह आया, टेक महिंदरा, HCL टेक, विपरो, यह सारे के सारे एक एक परसेंट के आसपास का उचाल दिखात हुआ, लैंस इंडस्ट्री अपनी AGM के बाद, सब्सक्वेंट दिन जो आया है, फ्लैट ओपनिंग इस समय दिखाता हुआ, आपको नजर आएगा, ठीक है तस्वीर, यह है आपके सामने, निफ्टी के 50 कॉंस्टूट के कुछ इंपॉर्टन स्टॉक्स हाइलेट कर दिए, कल के FMCG के अच्छे मूव सस्टेन हो रहे हैं, वैसे ITC, Nestle, HUL, सब इंग्रीन में कंटिन्यू करते हुए, टाटा कंजूमर बिटाइनिया जोर दीजे उस कड़ी में, तो FMCG बेतर करता हुआ, एशन पेंट्स इंग्रीन है, कच्छे तेल के ओवर्नाइट उच्छाल के ब पर अब तीन चुथाई फीज़ी हो गया, बैंक्स धटे खड़े हुए, एक परसेंट मूव के साथ वीरू, और सतरा चारसो चालीस की ट्रजेक्टरी पर निफ्टी फिफ्टी, यह लिए और ब्रेथ भी बढ़िया, बढ़िया फेस्टिव मूड है, कोई दिक्कत, अब त पॉइंट के लिए सबसे महत्र पॉन है, वो है 467, 444 पर टेट कर रहे है, आज की ओपनिंग एग्जटी ट्विंटी डे एकस्पोनिशल मिए विच प हुई है, तो 467 आज का इंटरे हाई क्यार आप तक का 459 रहा, 467 और 523 पर अगर आपने लॉंग ट्रेट यह तो नज़ 740 देट 940 की पॉसिबल्टी है, आप लोगों जगजारिश है कर आपने ट्रेट लिया है तो प्लीज पॉकेट फ्रेंडली एक स्टॉप लोस लेकर चलें, इनिशल टर्बॉलन्स हो सकती है, बट एक बार ये बजार एक दिशा में थोड़ा मोमेंटम पकड़ ले तो ये अ कोल गेट हमारा प्रिफर आज का अगरा बेखें होट स्टॉक्स का स्टॉक बजाज फिंसर डीटाने की बाद अगरा बेखें बोनस और स्प्लिट की अच्छा मूव देतावा, IDFC फरस्ट बैंक, BHL आज भी काफिस सूपर एग्रेसिव है, बेटेनिया, FMCG बास्केट में, कियमिकल बास्केट में, सरफ, Jubiland Food Works, Coromandel ये लो स्टॉक्स हॉर्ट स्टॉक्स में चचा हुई थी अच्छा करते वे और हॉर्ट स्टॉक्स में चच्छा हुई थी है, वेल्स पे अच्छा करता वा, अदानी समूव के दोनों स्टॉक्स, अदानी पोर्ट, अदानी इंट प्रकाश का क्यूक सिंगल क्या है आई ये पकरने की कोशिश करते हैं प्रकाश आपका पहला कुछ सिंगल मुझे इंडेसिंग बैंक अच्छा लगता है तेजी नजर आती है लगता है कि कपूल शुरू हुआ है स्टॉप होना तरका 1100 पॉसिबल है ग्यारा सो आपको इंडेसिंग में पॉसिबल लगता है ओके इंडेसिंग बैंक पहली कॉल है प्रकाश का बसर की ये गई है जिए जिरो एट सेवन पर सकीन पहला क्युक्सिंगल निफ्टी 68 को टच कर चुका निफ्टी बैंक 740 को बाइट पर पहले प्रेट पॉइंट्स को स्ट्राइक करते हुए मानस आपका पहला कन्विक्शन ट्रेड आपका पहला क्युक्सिंगल क्या है बताइए अधिकर बजाज फिंसर्व पर मेरे रज़र है क्योंकि एक बड़ा कंसलिडेशन हुआ था पिछले करेंग सातार प्रेशन में लेकिन पाहली जो रजिसंग था अधिकर फिंसर्व में आपको स्मार्ट रली देखने को मिल सकती है इसलिए टार्गेट सब्सक्राइब और इतने बड़े प्राइस पर आप टेड नहीं करना चाहते हैं तो उप्षिन में टेड़ करिए सत्रा अधार को कॉल अप्षिन ले लिए जिए शिक्स अंडेर अपना मोमिन्टम सस्टेन कर रही है इन फाक्ट आप बैंक निफ्टी सारे चारसों को की मजबूती के साथ ट्रेड कर रहा है अरतीस साथ सो के ऊपर की ट्रेडिक्टरी पर और देखिए खुलने के बाद से और मूव तो तूल पकरते हुए इनसेंट बैंक, बजाज फिंसर, बैंक्स और फिनाइंशल के दोनों पिक सिस्समें आते हुए अच्छा मैं ये टॉप कॉल्स पर और कंटिन्यू करूँ उससे पहले एक बात जरा आप पिरामल एंटर्प्राइज़स को दिखाएगा हुए अजस्टेट प्राइस स्क्रीन पो होना चाहिए सवाव नीस्सों के आसपास कल बंद हुआ था और बारा सो तो ये वो एड्जस्मेंट प्लाइउट होता हुआ पिरामल एंटर्प्राइज़स हो गया इसमें से फार्मा बिजनस डिमर्ज ये एंग्सडेट है था रसल आज इसलिए आपने वो एड्जस्मेंट प्लाइउट होता हुआ देखा है सत्पुते साब क्या रेडार पर आया है बही क्विक सिंगल कौन दोड़ार हो आप आशी जी देखें मैं तो FMCG को इचिप करोंगा क्योंकि वहीं पर तोड़ा कमफर्ट आ रहा है कल चुट्टी भी है तो वलेटलिटी को भी तो सामने रखके हमें कुछ पोजिशन रखने पड़ेगे तो ब्रिटानिया यही मेरा पिक रहेगा 37.50 का असपास फ्यूचर में बाय बनेगा चोटन स्टॉप लॉस रखे 37.25 का और टागेट सेट करे 38.00, 38.20 का तो आज के लिए ब्रिटानिया यह पहला पिक रहेगा ठीक बात है कल चुट्टी है थोड़ा सा कौशिस भी रहना है सेफर पॉकिट्स में ट्रेड आइंटिफाई करने चीए तो ब्रिटानिया पसंद आ रहा है इस स्टॉक में आप खरदारी कर सकते हैं आज के सेशन के लिए पालवे साब क्या रड़ार पे आशिश जी चंबल फर्टिलाइजर फोकस में है स्टॉक में देखें तो पिछले दो तीन सेशन से काफी अच्छा बाइंग इंटरेस यहां पर बनाए है स्टॉक में जिस तरह की से डेली बीजिस चार्ट यहां पर प्लेस टे हमें लगता है और इसके पीछे रीजन है वो रीजन कल आपको चार का चौका में दिवान साब प्रकाश दिवान साब समझा के गयते हैं ना दो इंटरेस्टिंग टेल विंड्स और रखिये चार्ट पे भी फोकस में इसमें स्ट्रेंथ पालविया साब को आज भी कल भी आपने अगर एक्कुमिलेट करने शुरू करा है तो मज़ा रहा होगा आपको और चंबल में और अच्छे मूज बनने है तीन सो सत्तर के टो ट्रेडिंग टार्गिट जहाँ पे पालविया साब को नजर आतने हैं करेक्ट हो था ये स्टोक अच्छा का सद्यान रखियेगा और आप इंडस्ट्री के टेल विंड्स जो बन रहे हैं वो चंबल के लिए काफी स्वीट स्पाट पे होगा शुमाम खुलने के बाद आपने क्विक सिंगल का इंडिफाई करा गुड मॉरिंग गुड मॉरिंग असीज जी खुलने के बाद बिल्कुल बैंक्स पे अगर हम देखें तो मोमिंटम है तो एक बैंक मेरे तरस से भी अडिशन है और वो है कैंडरा बैंक जहाँ पे एक अच्छा मूव और ब्रेकाउट आता वाद दिख रहा है तो मुझे लगता है यहाँ पे एक ट्रेड बनाना चाहिए 240 के स्ट्राइक का जो कॉल आप्शन है अभी 10 रुपे 50 पसे पे ट्रेड कर रहा है इस कॉल आप्शन पे खलदारी किरा है आठ रुपे पे एक स्टॉप प्लस मिंटेन करें और अपसाइट में मुझे लगता है 16 रुपे तक का टागेट इस कॉल आप्शन के लिए आता वाद दिख सकता है तो कैंडरा बैंक का 240 के स्ट्राइक के कॉल आप्शन पे खलतारी कि रहा है बैंक सबको पसंद आ रहा है फिञनल पसंद आ रहा है सरकारी कैंडरा बैंक जो अपने पीर्स को आउटपरफॉर्म कर भी रहा है तेजी बुनाने के तरीका 240 का कॉल सब्टेंबर का ले लिजे कैंदरा बैंक का लेवल्स आपकी स्क्रीन्स पर आ जाएंगे नोट डाउन करिएगा कवेता जी क्या टेडाइन फाइक या स्क्रीन्स को देखकर अगले दस मिनिट की ओपनिंग के बाद यह साशुष्टी को दो सेटोस में जिएख्छा मूब लगा एग लाई एग एड्यार लाईजर्स एंडार्स पावर झुट सब्सक्ष्ट इस लोग गन्गूद ऐग्यर्ण सब्सक्रीजर्स एर ग्रविए एंग्यर्स पर फाणूद सब्सक्रीं इस बाटाबं गर्र में जि बाइकॉल 728 का एक stop loss maintain कर सकते हैं और risk reward के चलते हैं एक और stock share करना चाहूंगी that is NTP is also looking good 161 के stock के साथ NTPC में भी position बनाई जा सकते हैं for 165-166 के टाइट GNFC हो गया एक और fertilizer pick एक और इसले कि चंबल अभी भी बातचीत हुई थी पालिवा साप की तरफ से GNFC कवेता को पसंद आ रहा है 755 तक के टाइट और NTPC में भी long initiate किये जा सकते हैं 165-166 तक के zones और पैनल में अब मुतिलाल उस्वाल से शिवांगी सारदा शुमार होती हुई शिवांगी हाई good morning शिवांगी festive greetings आपको खुलने के बाद आप लोग ने कौन सा टे इडिटिफाई करा है काम पे मौके है जी बिल्कुल सभी को festive greetings as well और बहुत शुक्रिया तो हमने दिखा है कि यहाँ पे जो non banking financial space में आज जो बरत देखने को मिल रही है फिन निफ्टी का expiry भी है आज तो यहाँ पे बजाज finance मैंने identify किया है काफी अची तरह से इसमें movement देखने को मिल रहा है जिस हिसाब से करिश के support लेते हुए आगे बड़ा यहाँ पे एक अची बड़त देखने को मिल जाएगी तो 72.50 तक का एक targets बन रहा है यहाँ बजाज finance में और 7100 तक का stop loss हम बनाए रखेंगे और यह stock खरेदारी की सला रखेंगे ओके बजाज finance 7155 पे एक राद रखेंगे यहाँ पे एक अच्छा move day high की trajectory market rate करता हुए मैं उन stocks को देख रहा था जो कि trajectory को काट के trade कर रहे है trajectory को बतलब यानि पिछले 5 session की lose को bisect करके हाइस को bisect करके trade करते हुए इसमें याद रखेगा एक stock था ONGC और crude की strength इसको अगरा बेखेंगे पूरा benefit देती वी और पिछले कुछ session की trajectory और मैं कुछ session बोलू तो 4 जुलाई से लेके अब तक की पूरी trajectory को bisect करके करता हुए अधानी enterprises को लेके आईएगा flying high 3298 और एक चीज़ याद रखेगा 19 अगस्त की close को यह bisect कर चुका है frankly speaking it's now flying towards all time high trajectory इसमें था पहले intraday high था 3260 का लेकिन close नहीं उपाया था लेकिन flying high सुपर स्ट्रेंथ स्ट्रॉंग रोलोवस थे अधानी पोर्ट्स लिखे आईएगा 848 15 अधानी enterprises पर उतना अच्छा रिस्क reward ने था लेकिन यहां पर शाइद reward अच्छा हो शुवम 848 एक दो ती चार सेशन की candles के high को cross कर दिया और अब वो केंडल है जो की सबसे वाइड केंडल थी 23 अगस्त का इसका हाई था 891 शुवम अगर स्ट्रेंथ को capture करना है कोई call option 848 60 और और slightly out of money call लेकर क्या इन दोनों स्ट्रॉक्स के वाइड मोग को खेल सकते हैं क्या आप बिल्कुल विरेंदर जी और इसमें काफी अच्छा ब्रेकाउट दो-तीन दिन का जो consolidation हुआ उसके बाद आतावा दिख रहा है और because the stock में generally volatility जादा होता है तो मैं थोड़ा far OTM जाओंगा because पूरा महना बाकी है तो अगर हम far OTM पे भी जाएंगे तो बहुत जादा इसमें risk नहीं है तो 900 का जो round figure strike है उस पे liquidity काफी अच्छा है तो मुझे लगता है 900 के strike का call option अदानी course पे खरीदना चाहिए लगबग 24 के आजपास का price चल रहा है इसमें 19 रुपए पे stop loss maintain करें और 36 रुपए तक का target is call option के लिए आतावा दिख सकता है तो 900 के strike के call option पे खरदारी के राय है अदानी course पे ओके आप super wild move expect कर रहे हैं इस stock में और आप ले रहे हैं deep out of money 900 का call okay that's good अचा idea है याद रखेगा इसका मतलबी है कि 23 अगस्त की candle का कर आप देखें प्राइस जून आप expect कर रहे हैं इस counter में plan a day high 851 10 पे option है 24 रुपए 10 पर से क्या सपास और impress क्या कर रहा है कुछ stock जो कि suddenly appear होते वे sheet पे और अच्छा करते वे real state space DLF लेके आईएगा आपके screen पे 378 और अच्छा करता वा मुझे कर याद आता है Gotham शाह जी का अगर आप देखें एक view और उन्हें ने कहा था कि जनाब real street पर नज़र रखे चलिएगा strong है ये space तिकिए DLF एक बहुत clear चार्ट तो नहीं है क्योंकि हलका से turbulence zone है इसमें 390 और 410 के आसपास और in fact 395 के आसपास but 20 October 2021 से लेकर अब तक की जो sloping downward trajectory है वो ये stock bisect कर रहा है I think मैं DLF पर बात करूँगा एक काम करता है राजेश शत्पुतिजी ने एक हैंड रेस किया उनके पास एक call है पहले इसको देख रहे है राजेश जी आपका call और 9000 के ऊपर यह डिसाइश लिए ट्रेड होने लगा तो यहां पर शॉर्ट स्क्वीज होगा तो इस सब्सक्राइब नाइन थाउजड की वह स्टॉप लॉस एट 50 रूपीज डाउन आपके सकती के 8950 करें यह 8950 का स्टॉप लॉस होगा और 1200 प्लस का नागेट सेट करें म अब रिकाउट में रहे हैं पर और गावा सर को तो याद ही नहीं होगा गावा सर टार्गेट अचीवड जी यहां लगबग अचीवड नवजार का टार्गेट ता अचीव हो गया लेकिन अब भी मुझे अच्छा लगता है 9200 पॉसीबल है आते दिनों में मारुती चार स् अच्छा आए टी थोड़ा पस्त पढ़डा है इंडेक्स ही पर दिखाईए का यह जबकि रूपया एटी पे है पिटे हुए स्टाक्स हैं लेकिन थोड़ा सा आईटी अभी वह बहुत मीनिंग्फुल वह आउट्फ्लोस नहीं है में सी आई की रिबैलेंसिंग ऐसा नहीं फिर वी आईटी पर जाला कन्विक्शन स्ट्रीट का नहीं भारती एटल अच्छा कासा दो तियाई फीजदी का दबाव वो शुरुवात में भी एकलाता स्टॉक था जब हम दोग स्क्रीन देखने कहे थे रांग सर यह पियर के रूलाउट प्लांस का इंपक्ट है और इस इस वित्य वर्ष के पहली तिमाई के आये थे भारती एटल के काफी सराना जनक थे और हमारे उमीद के ऊपर थे कुछ आखल को लेकर कि अच्छे बारती एटल पर तो हम 850 से लेकर के 880 तक के लक्ष फिलाल निर्धारित किये लंबी अवदी के लिए तो रिस्क एटल में यहां से लंबी अवदी के लिए आज से अभी बी इन लिवल्स पर एट्रैक्टिव चार को चौकर का टीजर दे देता हूं उसके बास वीरू के पास चलेंगे आज का एफ एनो स्कैन एक बार रन तू कर लेंगे उसके बास स्टॉक पिकिंग तो कंटिनू रहेग आज का चार का चौकर का टीजर स्क्रीन पर आएगा शुरुआत होगी सस्ता आप्शन से सस्ता आप्शन जाएंगे हम शुभम के पास शुभम एक बढ़ी असा सस्ता आप्शन ट्रेट प्लीज रेडी रखेगा एफ अनो स्परस्टार के लिए आज हम लोग कविता जी के पास जाएंगे कविदा जी एक बड़ी आसा FNO का सुपर स्टार प्लीज आइंटिफाइ करके रखेगा चार्ट का चमतकार शिवांगी शिवांगी कोई चार्ट का चमतकार बेसिकली चार्ट पे जो कहीं स्ट्रेंथ या वीकनेस जब भी प्ले करना है आपको वह अभी तो ट स्टॉके का टीजर आपसे पांच-दस मिनिट बाद इन्हीं एक्सपर्ट से जो हाइलाइट किये गाएं इनसे कुछ बड़िया स्टॉक पिक्स लेंगे लेकिन विरू एक बार जड़ा वाइदे का स्कैन रन करा जाएगा जैंब देखे आप आशिश एक बात पर यहां पर यह कहलों कि निफ्टी और निफ्टी बैंक दोनों ही हमारे फस्ट प्रिविट पॉइंट्स को अब क्रॉस करने की थ्यारी करते हुए यकीन मानिएगा एच सिक्स्टी सेवन एक ऐसा पॉइंट है जो कि सत्रह पांसों के क लाइटर को बेक फुट पे लेक आएगा और 17467 के ऊपर सस्टेन होने पर आपको 523 की पॉसिबिल्टी बहुत स्ट्रॉंग मिलेगी देखिए क्या हुआ 20 डेमा की टिजेक्ट्री को जो आप क्रॉस करके ऊपर आ रहे हैं लुक अट दे लॉंग शॉट रेशो निफ्टी क बजार में अगर आप देखिए जरा प्लीज लिखाए यह ब्रेथब 135 लॉंग्स आशिश पिछले 10 दिन में बिट्विन 915 टू 945 यह सबसे ज्यादा लॉंग्स हैं सबसे ज्यादा लॉंग्स हैं और शॉट कवर हो रहा है 23 में शॉट मात्र सुला में और लॉंग अन्वा बजार शायद रिवार्ड खोजने की कोशिश कर रहा है इन चार डिजिट्स का इंपक्ट और आइधिंक क्रक्स यह है शॉट कवर कहां पर है इंफो एच गोद्र फापर्टी सारा मोटर्स श्रेयाम ट्रांसपोर्ट फिनेस आईशा मोटर्स याद रखेगा और तो एक करने की कोशिश करता वा बैंकिंग में इंडेसिंद बैंक आज सीनबी सीवास का पहला कॉल गया जो कि आज प्रकाश्च सर के सोजिनने से आया था और इंडियाब्स हाउजिंग फिनानस और फेडिल बैंक मिटकेप बैंकिंग स्ट्रॉंग है याद रखेगा और वो फेड बिल्डप कहाँ पर है थोड़ा सा अगरा बेखें एवीबी में चोला में सिंजिन में भारती टिल में ग्लेंड मार्क में विजिबल में दर आ रहा है ओके याद रखेगा डेटा अच्छा है इस बीच 468 बैंक निफ्टी जादा मालेज लेता हुआ 38759 शुबहम जी की दो यहाई पर और इस दोर की हाइस ट्रिजिक्ट्री पर समझ लीजिगा की ट्रिजिक्ट्री होती है वार जोन क्योंकि इसने 319 का हाई लगाया था 24 अगस्त को वो भी अब आल्मोस्ट ट्राइक करने की कोशिश करता हुआ शुबहम जी का दूसरा कौल था अदानी पोर्ट्स लुक अदानी पोर्ट्स नाओ 848 का लेवल था 855 हो गया डीप आउट अफ मुनी कॉल दी थी 900 रुपे की अब वो डे हाई पे ट्रेट कर रही है गजब गजब शुबहम जी अच्छे ट्रेट्स में अपने इन दोर ट्रेट्स पर ट्रिपनी करिएगा और कोई और अगर ए 10 दिन का जो कंसॉलडेशन था उसके पार निकलने की यहां पर कोशिश हो रही है तो मुझे लगता है कि इसमें एक बैतरी मूव आतावा दिखना चाहिए तो जो सुबह का हमारा ट्रेट था 320 के स्ट्राइक का कॉल अप्शन मुझे लगता है उसके साती हमें यहां पर बने आने के राए है आई टी से आपको स्ट्रॉंग लगता हूँ अच्छा लगता हूँ और एसर एफ का रेक्टर साब बताईये मिरे को जिक्र सुबह से हुआ के नहीं हुआ अभी तक में ख्याल से नहीं हुआ जहां तक मुझे याद है नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ औ और S.R.F. अच्छा करता हुआ मानस, प्रियम्ट करना चाहेंगे क्या S.R.F. को ऑल्दो 2500, पच्छे सो का कॉल राइक्टर स्क्रीन पे आइ थिंक वो जोन है जो ट्रबल करेगा लेकिन चाहती के लिए थोड़ा सा अच्छा लगता हुआ S.R.F. आपकी राय, 2490 पे कोई ट्रेट पॉसिबिल्टी यहाँ पर? विरिंद्र जी, S.R.F. में अगर हम देखें तो मुझे लगता है कि यहाँ पे जो गिरावट हुई थी कुछ दिनों पहले उसके सामने अभी यहाँ पे फिर से एक मूव आतावा दिख रहा है लेकिन बहुत ज्यादा कॉंफिदेंस नहीं है लेकिन मुझे लगता है कि 2525 तक का यह एक्स्टेंशन यह मूव में आतावा दिख सकता है तो प्योर्ली इंट्राडे परस्पेक्टिफ से ट्रेड होगा जहाँ पे 2460 पे एक स्टॉपलास मिंटें करें और 2525 तक का यहां पर लग्ष होगा इसाराफ आपकी स्कीन पे स्ट्रॉंग करता हुआ शिवांगी आप लास्ट तैम जब आई थी तो आपका कन्विशन कॉल था सिमेंस अन दे इसने अच्छा किया अगले दिन और भी अच्छा किया आपका आउटलुक है या फिर कोई और स्टॉक जिसको आप चीज़ करना चाहेंगे विदिन कैपिल गुद्स जी बिर्कुल सारे ही कैपिल गुद्स पेस में हमने अच्छी मोमेंटम देखी है पिछले कई दिनों से और सारे ही स्टॉक के अगर हम बात करें तो काफी अच्छा यहां पे प्रदर्शन हो रहा है पर अगर स्पेसिफिकली हम बात करें तो मेरा यहां ध्यान हल पे है काफी positive stance है और stock जो है 2200 लेविल की ऊपर काफी अच्छी तरह से होल्ड कर रहा है तो पिछले 10 दिनों से हम देख रहे हैं कि अच्छी तरह से होल्ड करते हुए अब एक fresh पोलिन फ्रैक का breakout दे रहा है तो यहां पे हमने देखा कि last series में OI edition भी देखने को मिला था long side में तो यह stock जो है 2400 तक के targets यहां पे बन सकते हैं stop loss अब मनाया रखेंगे 2200 का 2250 का जै हम शिवांगी जी अपने house views पे completely अगर आप देखें capitalize करते हैं चंदन जी थे उनका भी top call जो था वह HL था तो मुतिलार वह स्वाल का अब देखें strong conviction जो है वह 2310 पे HL पे बना हुआ है आशिश SBI एक बार आशिश जरूर देखिएगा दिखा दिखा दिते स्क्रीन पे और व्यू भी ले ले लेते हैं क्योंकि गावा सर ने इंडेसेंट बैंक पकड़ा था SBI बड़ी अच्छा इस समय एक चीज दियान रखेगा वो जो domestic stories हैं वो खुलने की बाद traction pick up कर रही हैं तो कोई सरकारी बैंक, कोई autos, कोई real estate इन में अच्छा moves बनने शुरू है और कूल ओफ क्या होना शुरू है, कोई IT, कोई pharma जो export oriented जादा बिजनसे हैं मैं शर्मला पर जाओंगा इस बात पर लेकिन पहले क्योंकि वीरू ने SBI की बात शेड़ी सरकारी बैंक का इंडेक्स भी दिखाईए और SBI दिखाईए, क्या बढ़िया move बनता हुआ कावा सर, SBI at days high इस बढ़िया 2% के आसपास का उच्छाल लेना चाहिए, बहुत अच्छा लगता है मुझे SBI, momentum है, 520 का stop लगाना चाहिए SBI पर upside पहला target 530, उसके 535 possible है SBI, बैंकिंग खेतर मुझे अच्छा लगता है banking पसंद, banking medicine पसंद, SBI को रखी radar पे जो अच्छे moves दिल्वर करना इस समय शुरू करता हुआ लेकिन शर्मिला ऐसा हो गया है क्या, अगर कुछ pick करना है, कुछ add करना है तो मैं लाजरी thrust दूँ, जादा focus सिफ domestic stories पे करूँ, वो safer bet है और screen view ऐसी play out हो रही है, ऐसा है क्या? Well, I don't know कि इस तरह से play out होगा कि नहीं, लेकिन मुझे यह ज़रूर लगता है कि given the fact कि कल गंपती चालू होगा और जैसे हम जाते हैं कि now we sort of officially enter into festival season, you know, फिर क्योंकि उसके बाद नवरातरी चलते हैं फिर दिवाली, you know, then end of the year, so मेरे इसाब से जो उसा मैंने देखा है for गंपती, I think that's going to spill over to all the festivals क्योंकि बहुत दोस साल के समय के बाद लोग मिलेंगे दूसरे को physically, कोई रिस्रिक्शन नहीं रहेगा, people will shop so I think definitely आपको वो सेगमें पे ध्यान देना चीए और आज का, you know, to just give you a little heads up, मेरा आज का जो midcap panda है, वो इसी सेगमेंट से है, we'll talk about that later लेकिन yes, I think कि इस तरह के जो, you know, those stocks which are sort of domestic facing and that sense मुझे लगता है उनके लिए बहुत अच्छा quarter और अच्छा साल रह सकता है अच्छा, मैं अगर सही हूँ तो आप ये परेल साइट कहीं रहते हो ना, मैं, लाल बाग तो राजा के आस-पास रहते हो ना Absolutely, and you cannot believe कि किस तरह से celebration हो रहा है ये साल, what I've seen on Saturday, Sunday, अगर वो कोई टीजर है कि अगले दस दिन किस तरह के रहने वाले हैं, I can assure you, this year, all festivals are going to be big इसे indications आगए, जो celebrations की तैयारी, इस बार गणपती में मुंबई में तो खासतर होती भी नजर आ रही है, और in case, हम सब miss कर गया, लाल बाक्चा राजा उस लाइन में खड़े-खड़े नहीं देख पाया, तो शर्मल मैम से बोलें कि बालकनी से कुछ दिखवाद ने हमको, त हम वो feel capture at least तो करी लेंगे, लेकिन आ, फेस्टिविटी से बीच में एक भैतरी पिक भी उसी स्पेस से आने की त्यारी, चलिए, तो बात छिडी गई है, तो चार के चौकिंग की शुरुवात कर दीजे, डेक्टर साब दर अस्टिंग प्ले आउट करिएगा, और सबसे पह का अगर हम हजार के स्ट्राइक का कॉल अप्शन देखें, भी एक्जाक्ली बीस रुपे पे ट्रेड कर रहा है, और यहां पे खलदारी के राया है, 27 रुपे का लग्स होगा, 16 रुपे पे स्टॉपलास मिंटेन करें, टीवीस मोटर को अगर हम देखें, और बाकी ऑटो प डुमेस्टिक स्टॉरीज हैं जो बड़ी आउट परफॉर्म कर रही है, टीवेस मोटर्स का हजार का सब्टेंबर का कॉल करिवा जा सकता है, 27 के लक्षे 16 के स्टॉप के साथ, रिविजट कर दूँगा सारे ट्रीट, अब अगले गड़ी में मैं F&O सुपर स्टार के अगले ट्रेंट अभी तेरा सु इंठानू के लेवल्स पर है, टाकिकली बहुत अच्छी से प्लेज़ एक बात मौनिंग स्टार प्रमेशन गनाया है, और अज इंट्रादे में भी अच्छा मोमेंटम पिक अपॉते लिए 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 है, मुझे लगता है, 1423, 1440 के लेव प्रमेशन गनाया है, टीवेस मोटर्स मूव दिखानाया शुरू कर रहा है, पसंद आ रहा है शोबहम को, ट्रेंट एक रिटेल इलेटिट स्टोरी आपकी स्क्रीन पर पसंद आ रही है, कवेता जी को मूव अच्छे दिखा रही है, 1440 तक के वेंच्छल टागिट यहां प जी, आज मैंने इडेंटिफाइ किया है कोल, इंडिया, तो हमने देख रहे हैं कि पिछले 10 हफतों से यह कंटिनूसली हायर मूव करते जा रहा है, वीकली चार्च सेटप अगर आगर देखे तो, और डेली फ्रेम में जो है 50 एक्स्परेंशल मूविंग अवरिज को काफी अची तरह से होल्ड करते वे आगे भर रहा है, तो जिस तरह से सपोर्ट इसमें ग्राजुली शिफ्ट हो रहे हैं, पॉस्टिव मोमेंटम बनी रहने की हां पे कांशा है, तो यहां पे 245 का एक टार्गेट बन रहा है, और स्टॉप लॉस हम मेंटेन करेंगे 230 का, इसको कै प्रिफर्ट पिक 230 के स्टॉप के साथ, विरु कुछ कह रहा है, ने, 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 अपने आप में आपका लॉजिक बहुत तगड़ा था, लेकिन याद रखेगा आज कल में कुछ नहीं करना है, आज मंगलवार है, कल गरने शुतुरती है, तो तंदूर सा कहला है, तंदूर मिटका फंडा कॉल के लिए, मैं जा रहा हूँ, शर्मला जी के पास, शर्मला जी ने वैसी हैलेट कर दे कुछ फेस्टिविटी रिलेटेड है, शर्मला मैम कौन सा, वैसे कल तंदूर नहीं चलेगा, कल मोदग चलेगा, ये तन जानके रखे तो स्टीमर चलेगा, तंदू बढर नहीं। वो तो कंटिनी होगा, बट पिपल और वालसो गो तो सोज एंजोई रियल शॉपिंग एक्सपपिंग एक्सपिरियन्स और वह पर इनके स्टोर्स का एक्सपंशन प्लान जिस तरह से है वो उनके फाइदेका ले सिकता है पिछले साल के अगर आप नतीजे देखेंगे तो उन्होंने जिस तरह से अपना बैलन शीट कंसॉलिडेट किया है कॉस्स पे कंट्रोल रखा है, अगर आप पिछले दो क्वाटर के नतीजे देखेंगे तो वो आपको नजर आएगा, कि you know, that things are now beginning to improve on ground उसके साथ साथ उन्होंने पैसे भी रेस किये थे उससे जिस तरह से एक्स्पांशन किया है, the brands they've bought, Reebok India, House of Masawa, which is you know, a pret line by the designer Masawa तो इस तरह के चीजे भी आगे चलकर उनको revenues meditation देगी, the men's non-formal line, at leisure, जो एक बहुत बड़ा segment बन गया है So you know, they'll have various lines of businesses, क्योंकि मुझे लगता है, वो भी एक अच्छी strategy रही है पिसले दो सालों में कि अलग-अलग ethnic wear में है, they are in at leisure as I said, they are in direct to customer तो अलग-अलग segments में उनका presence है, और इसका आगे चलकर हमको फाइदा मिलेगा So I'm recommending a long-term buy on this stock with a target of 350 अधिति बिल्ला, fashion in detail, रखे रडार पे stock को, quickly चार का चौका का wrap-up screens पर आएगा सस्ता option शुबम की सारफ से था, TVS Motors, 20 पे लिया हुआ, 1000 का call, TVS Motors का, 23 पे समय खड़ा हुआ है, 27 तक के target तो आधी जर्नी हमने अब almost cover clear, लक्ष की तरफ बढ़ रहे है, 27 के लक्ष है और 16 का stop loss है, जो आप मेरे काद से आप ट्रेल करना शुरू करने ज़्याद अच्छा FNL का superstar कविता जी की तरफ से आया, वो है trend, बढ़ चुका है लेकिन अभी भी structurally बहुत positive नदर आ रहा है, move अच्छे आएंगे, 1398 पे mention था, 1405 पे खड़ा है, 23 और 1430 तक के eventual target से हाँ पर चार्ट का चमतकार, शिवांगी की तरफ से कोल इंडिया, खरदारी करने का मन, और 230 का stop लगा है, 245 तक कोल इंडिया शायद जाने की कर रहा है, तैयारी, और finally अभी-भी, midcap funda की चर्चा हुई, अदिति बिल्ला, fashion and retain, festivities के बीच में शायद, अब यहां से जो season pick up हुआ है इनकी sales, इनके लिए beneficial समय आ रहा है, यह stock हरकत दिखाएगा, हरकत दिखा भी रहा है, आपने देखा हुआ पिछले कुछ दिनों के ज़रा, साल का chart खुलीगा, देखे किस तरह से ABF RL मूव कर रहा है, अपने near highs के आसपा स्ट्रेट करता हुआ, यह साड़े 300 तक जाने की कर रहा है, तैयारी. एलिफ में लॉंग था, गूदि पापरटीज में शौट कवर था, लुक एट, यह LIC Housing Finance को लिखिया, यह 413, यह राजेश सत्पुते जी का बहुत अच्छा रीड की आवास टॉक है, राजेश जी, 25 नॉमबर 2021 के बाद का आपने सारा का सारा कलस्टर बाइसेक्ट कर दिया बैंक्स और NBFC का मूव, 413, आपका इस पर टेक क्या है, यह अमूमन एक सूपर स्विंग देता है और यह जुलाई की और अगस्त की सिरिस का स्टार प्राइस परफॉर्मर था, आपका व्यू क्या है, अब 413 के ऊपर नया टारगिट क्या, और कोई आपशन पे रोड़ ब होगा, और वो रहेगा, 430, 430 निकले, तो फिर मुझे लगता है, 445 तक की जगा बनेगी, तो इससे बाइन LIC, आपको जो स्टाप्लॉस प्लेस करना है, वो रहेगा 400 का, ओके 400 का स्टाप्लॉस लगाके, 430 तक के टारगिट, 440, 430 तक के टारगिट यहाद रखेगा, थोड़ा से पहले लोवर टारगिट लेके चलते हैं, वहाँ तक का स्विंग आपको मिल जाएगा, आज सुबह हमने होट स्टाप्स में चर्चा की थी, एक स्टाप्की और वो वो जो मैसेज दे रहा है, वो दे रहा है, एट 2732 याद रखेगा, एक रेंच बाइसेक्ट होने की तैयारी पूरी चल रही है इस स्टाप्स में, 2740 यह इसका इस दौर का और 22 अगस से लेके 12 अगस के बीच का हाई है, शुमाम आपका टेक इस वक्त पिडिलाइट पे विजेंदर जी, पिडिलाइट में अगर हम देखें तो कुछ समय से यहां पे कंसॉल्डेशन था, फिर कल थोड़ा ब्रेकडाउन दिखा और इमिरेटली स्टॉक रिकवर करता वा दिखा, तो मुझे लगता है कि इसमें काफी शॉर्ट सब ट्राप हो चुके हैं, और यहा चाहिए, तो खलदारी की राय पिडिलाइट पे 2710 पे एक स्टॉप्लस मेंटेन करें और अपसाइड में 2780-2800 तक का लग शॉर्ट तम में आतावा दिख सकते हैं परिलाइट अच्छा करता वा, डे हाई पे फ्लो करता वा, शानदार बोव यहां पे, स्ट्रॉंग स्विंग देता वा, और जो स्राइफ पे डिस्कुर्शन हुआ था और अधानी इंट्रपैस पे वा था, अधानी पोर्ट पे हुआ था, कुछ और अगर जो की स्ट्राइक कर रहा है, इस स्पेस में वो है, श्री सिमेंट, क्लीन चार्ट है, बट बाइस सो तेरा 200-day एक्स्पोनेशल में गेविज काफ साइब बजाज फिंसर, इंडेसिन बैंक, फेडरल बैंक, नौकरी, ट्रेंट, इन सभी स्टॉक्स पे चर्चा हो चुकी है, फिर लेके आते हैं सेक्टर्स जहां पे सबसे स्ट्रॉंग OI गेन हुआ है आज, याद रखेगा आज इंडिक्स पे खासा दाव लगा है, इंड इंडियोबी में, बंधन बैंक में, इंडेसिन बैंक, और कोटेक में इंडरा बैंक, इन में काफी अच्छा कासा OI इडिशन हुआ है, एक बार HDFC लेक्ट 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 है, और अभी भी अपने 20D एक्स पूंशन में है, विचके निचे ट्रेट करता इसलिए मैं इस पर बात नहीं करूँगा, एक दो बड़े बैंको को पिक कर लेते हैं, यहाँ पे, एट 863 क्या चार्ट क्लियर है, नो, नौर एक्जेक्ली, बट मानस, आईसे से बैंक पर आपकी अप्रोच क्या होगी, फर्स्ट अटेंप्ट पे, अभी 10 डिम अक्रॉस न हैं, लेकिन मैं इंतिजार करूंगा एक ब्रिक आउट का, जब 870 रुपे की ऊपर निकलेगा, तब खरीधारी करनी चाहिए, क्योंकि उसके बाद आप उमीद कर सकते हैं, जो पिछला हाई 882 के आसपास है, वो तो टेस्ट होगा, लेकिन उसकी ऊपर निकलने के चांसे बह जैसे गावजी का मारती दिखाई है, अब तो 9,040, 9,000, ये गावजा सार, ये ओवरनाइट चार्ट देखके तेजी करी थी या मंगलवार के दिन मारती चुना था, ये चार्ट में मुझे बेसिकली जैसे के सुबह साथ बजे बताया था, के बेसिक चार्ट स्ट्चर सही डेली टाइम लेम भी इतनी गिरावाट के बाद साइडेज मुझे ता, और कल तो अच्छा मुझे ता, तो ये सस्टेन था, दिखा रहा था कि स्ट्रेंट है और कुछ नहीं, और दिन भी सही था, और दिन तो सही था, तो धक्का तो देही दिया ना मारती ने, और कल तो मा अबरे से ब्रेक के उस पार हमारी चर्चा, मतलब पैनल के लिए कर रहा था, ऐसा नहीं कि अभी शोग हुए, तो फील आया मुझे भी कि साड़े तीन बजगे विरू और शोग हतम कर रहे हैं हम लोग, लेकिन हम लोग कंटिन्यू करेंगे बाचीट, ब्रेक के उस पार दस के दंदार ट्रेज की शुरुआ है, तो फावट बाइ, सेंचुरी प्लाइ, आख से बचाए, आख को फेले से रोगना मुश्किल है पर नमुम्किन नहीं, अब फायर वाल टेक्नोलजी के साथ, सेंचुरी प्लाइ, क्लब प्राइम, आख से बचाए, उपए, मिले सेंचुरी प्लाइ, क्लब प्राइम, आख से बचाए. आख से बचाए, आख से बचाए, आख सिर्शाए, आख से बचाए. तो अच्छी शुरुवात हुई है चार सो सतर के लेवल्स पर निफ्टी कल के लो से अच्छी कासी रिकावरी कल हमने 165 चुआ था इंट्राइब में जब गैप डाउन के साथ शुरुवात हुए तो 165 की जगे अब हम चार सो पैसट के उपर इस समय ट्रेट करते हुए तीन सो पॉइंट प्लस की रिकावरी हम इस समय देखते हुए तो अच्छा रेजिलिंस दिखाया भारती बाजारों ने निफ्टी बैंक आज बैंक्स और बैंक्स के साथ जोर दीजे फिनाइंचेल्स यह वो पॉकेट है जो मोमेंटम को लीड करें निफ्टी बैंक सबापरसेंट की गेंज दिखाता हुआ 500 अंकों की मजबूत और इसमें फिनाइंचेल्स दोड़ दीजे क्योंकि इधर बजाज ट्विन्स वगएरा गजब करके रखे हुए तो फिनाइंचेल्स भी आपकी स्क्रीन पर सुबा से मोमेंटम सबापरसेंट के आसपास का गें उस पॉकेट में तो यह फिनाइंचेल् जब ट्रेट की शुरुआत हुए ती आज 9.15 पे तो 11.2 या फिर 12.1 का रेशो था एडवांस के फिवर में वो तोड़ासा कूल आफ हुआ है लेकिन अभी भी 6.7.1 एडवांस के फिवर में यानि बजार में हर एक शेर गिरने वाले के सामने 6-7 स्टॉक्स मजबूत है